आज जो मीटिंग हुई उस मीटिंग में श्री नमीन जिंदल एवं जैस पेल के अन्य अधिकारियों ने यह है प्रेजेंटेशन दी कि हम अंगुल प्लांट को जो कि अभी चे मिलियन टन पर एर की कपेस्टी पे है उसको कपेस्टी बढ़ाकर 25.4 मिलियन टन पर लेके जाए कि वो विश्व का सबसे बड़ा प्लांट बन जाएगा और जो इन्वेस्टमेंट है अभी तक अंगुल में 33,000 क्रोड रुपी की इन्वेस्टमेंट जैस पेल कर चुकी है यह इन्वेस्टमेंट बढ़कर 110,000 क्रोड की हो जाएगी जो कि अपने आप में एक बहुत में यह सारा 25,000,000 का प्लांट लगाने की एक मोहिम चलाई है इसके लिए बहुत सारी विदेशी कंपनी जो की बहुत ही स्मॉल फुट्प्रिंट के अंदर प्लांट को फिक्स कर सकती है ऐसे प्लांट और टेक्लिनोजी का को लगा जाएगा और भारत के अंदर जितनी भी प्लांट्स और एकाईयां लगी हुई हैं उन सब में यह देखा जाएगा कि हम कम से कम जगह में हम प्लांट को लगाएं और पूरा जो एको सिस्टम है उसको डिस्टर्ब ना होने दें भारत सरकार की जो एन्वार्मेंटल फ्रेंडली पॉलिसीज हैं उनको पूरा मद्द नजर रखा जाएगा और जैस्पी अशि प्लानिंग कर रहा है कि 60 से 70 परसेंट स्टील जो है वो है वह है अनरजी को इस्तिमाल करके बनाया जाए है इन्ही सभी टेक्नोर्जी जीज का आज ब्योरा जैस्पी यह ने माननिया मंत्री श्री प्रफुल मलिक मानिया मंत्री श सीव सेक्री उडिसा सरकार को दिया और अमीद है कि ये प्लान्ट एक सही रूप और वास्तिक रूप ले पाएगा और जैस्पी यल उडिसा सरकार का सबसे बड़ा इंवेस्मेंट भागिदार बनेगा जिससे हजारों और हजारों लोगों को डारेक्ट इंप्लाइमेंट और लाखों लोगों को इंडिरेक्ट इंप्लाइमेंट मिलेगी.